नमस्कार, Laxmi Narayan Jyotish Kendra में आप सभी का स्वागत है। मैं आचार्य डॉक्टर एपी शुक्ला आज फिर उपस्थित हुआ हूँ मंगल के राशि के परिवर्तन को लेके। मंगल शक्ति, साहस, पराक्रम, भारी मात्रा में धन, धन नहीं भारी मात्रा में धन, ये मांगलिक कार्यों को दिखाता है। अगर जन्म कुंडली में अच्छा है तो। अच्छी अवस्था में होने के उपरांत अगर कहा जाए जमीनी सुख देता है, मकान का सुख देता है, अच्छे डॉक्टर बनाता है मंगल। खून से संबंधित बीमारियाँ या खून से संबंधित चीजों को दिखाता है, भाई बहनों के सुखों को दिखाता है। कई ऐसे प्रभार हैं जो मंगल के पास है, चाहे वो पुलिस है, चाहे सेना, कई चीजें ऐसी हैं जो मंगल पे, मंगल के पास है। 12 मार्च की रात में और 13 मार्च की सुबह, 13 तारीख को सुबह पांच बज के दो मिनट पे मंगल अगर कहा जाए वृषभ राशि से निकल के अपनी शत्रु की राशि मिथुन राशि में संचरण करेगा। क्या स्थितियाँ बनेंगी, कैसा रहने वाला विभिन्न राशियों के लिए, कहां पर सावधानी रखनी है, कहां पर लाभ मिलेगा, उन सभी चीजों के बारे में बताऊँगा। लगभग लगभग दो महीने के आसपास का ये कालखंड रहेगा, दो महीने के आसपास का ये कालखंड रहेगा। मेरा राशिफल अगर मैं कहूं तो आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा जहां पर भी जन्म कुंडली में बैठा है वो आपकी चंद्र राशि हुई। अगर आपको अपनी राशि का या डेट ऑफ बर्थ का नहीं पता या कुंडली का नहीं पता तो नाम राशि के आधार पे भी इस कार्यक्रम को देख सकते हैं। चलिए कार्यक्रम को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए इस कार्यखंड में क्या स्थितियाँ बनेंगी। देखिए, मेष राशि वालों के लिए अगर कहा जाए, लगन का मालिक है और कहीं ना कहीं अष्टम का स्वामी है, और अष्टम भाव में ही अगर कहें तो, अ, मंगल का गोचर अगर कहा जाए तृतीय भाव में होगा। <clears throat> ऐसे में कहा जाएगा मेष राशि वालों के लिए विकल्प इस समय पे खुलेंगे, और खासकर जो लोग जमीनी कार्य करते हैं, खासकर जो लोग व्यवसाय में, और खासकर अगर उनमें भी कहा जाए व्यवसाय से संबंधित चीजों में जो मशीनरी से संबंधित कार्य हैं, उनके लिए बेहद अच्छा समय कहलाएगा। ऊर्जा बनी रहेगी, अपने साहस अपने बुद्धि से अपनी चीजों को बनाएँगे, भाग्य का पूर्ण रूप से साथ मिलेगा, यात्राओं से संबंधित चीजों में लाभ मिलेगा। लेकिन यहां पर यह भी कहा जाएगा तृतीय भाव <clears throat> ये साहस को दिखाता है, उसके साथ में रफ्तार को भी दिखाता है, रफ्तार, तेजी इत्यादि चीजों को भी दिखाता है। जिस तरीके से मंगल आपके कार्यों में तेजी लाएँगे उसी तरीके से आपको ये ध्यान रखना है कि वाहन गाड़ी आराम से चलाइएगा, वाहन गाड़ी चलाने में सावधानी रखिएगा। नए कार्यों के, नए कार्यों को शुरू करने के लिए समय बेहतर है। वैवाहिक जीवन से संबंधित चीजों के लिए समय सामान्य है। जो लोग दूसरा विवाह करना चाहते हैं, एक विवाह हो गया, उसके बाद डिवोर्स हो गया या किसी प्रकार से अलगाव हो गया, जो कानूनी मानकों में है, उसके उपरांत जो है दूसरा विवाह करना चाहते हैं, उसके लिए भी समय बेहतर है, क्योंकि मंगल से शनि अगर कहा जाए तो नवे में है और नौ पंचम का योग दूसरे विवाह के लिए अच्छा कहलाता है जब भी शनि और मंगल का बनता है। मंगल अगर कहा जाए मेष राशि वालों के लिए बेहद अच्छे कहलाएँगे। काम से संबंधित, धन से संबंधित, जमीन से संबंधित, मकान से संबंधित कोई निर्णय लेना है उसके लिए भी बेहतर है। बस अपने क्रोध पे नियंत्रण करके चलिएगा। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आंखों पे पट्टी बने और आप साहस कर जाएं और साहस के बाद आपको पछताना हो। आंखों पे पट्टी का मतलब बुद्धि का भ्रष्ट हो जाना, और मैंने जल्दबाजी या क्रोध में जो है ये काम कर लिया जिसके कारण मेरी चीज़ें खराब हो गई, वो स्थितियां भी ये मंगल बनाएगा। मंगल का राशि का परिवर्तन अगर कहा जाए मेष राशि वालों के लिए बेहद अच्छा है। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। धन का व्यय तेजी से होगा, बल्क में धन का व्यय होगा, इस चीज का ध्यान रखिएगा। मंगल अगर कहा जाए तो सप्तमेश है, मंगल अगर कहा जाए द्वादशेश है, विवाह से संबंधित चीजों में तनाव देगा। खासकर अगर कहा जाए घर परिवार या किसी करीबी के साथ कोई काम करना चाह रहे हैं उसके लिए बिल्कुल भी अच्छा समय नहीं है। पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा। ससुराल पक्ष में मतभेद की स्थितियां पैदा हो सकती हैं। संतान से संबंधित चीजों में अगर कहा जाए चिंताओं को दिखाता है। काम और रोजगार से संबंधित चीजों में सामान्य है। जो आपके कार्य चल रहे हैं सामान्यतः चलते रहेंगे। सरकारी तंत्र से नुकसान हो सकता है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। सरकारी किसी प्रकार का ऐसा थोड़ा ना होता है केवल जो है इनकम टैक्स और सेल टैक्स होता है। सरकारी तंत्र से कोई वाद विवाद से बचिएगा। सरकारी तंत्र से संबंधित चीजों में सावधानी रखिएगा। और खासकर अगर कहा जाए कार्यक्षेत्र में विपरीत लिंगियों से सावधान, थोड़ा सा इस समय पे जो है उत्तेजना बढ़ेगी, उत्तेजना को शांत रखिएगा। कोई ऐसे कार्य मत करिएगा जिसके कारण किसी प्रकार की कोई बदनामी हो। वृषभ राशि वालों के लिए अगर कहा जाए सावधानी से चलना है। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। देखिए मिथुन राशि वालों के लिए अगर कहा जाए लाभ का स्वामी है और कहीं ना कहीं छठे भाव का स्वामी हो के लगन में कर्ज से संबंधित चीजों में तनाव, कर्ज से संबंधित चीजों में कहीं ना कहीं भ्रामक स्थितियां पैदा होंगी। कर्ज को लेकर डर, वहम और क्रोध के कारण अपने शरीर का नुकसान मत करिएगा। शारीरिक कष्टों को यह दिखाता है, खासकर जो लोग कर्ज ले रखे हैं। कर्ज देना और कर्ज लेना दोनों ही बहुत अच्छा नहीं है, सावधानी से करिएगा। काम कर रहे हैं तो कर्ज लेना और देना चलता रहेगा, लेकिन सावधान होके ही करिएगा। मित्रता में कहीं ना कहीं धन का नुकसान, मित्रता में अगर कहा जाए मान सम्मान प्रतिष्ठा का नुकसान को भी ये इंगित करता है सावधानी से। जो लोग राजनीति में हैं, सामाजिक कार्यों में हैं, उनके लिए समय अच्छा है, लेकिन सावधान होकर चलिए। किसी भी प्रकार के षड्यंत्र को यह दिखाता है और षड्यंत्रों के कारण जो है कार्यक्षेत्र या राजनीति जो भी है उसमें नुकसान को दिखाता है। चाहे आप नौकरी में हैं तो किस कोई ऐसा व्यक्ति आपको मिल सकता है जो आपको परेशान करे, जिसके कारण मन खट्टा हो, उसके बाद जो है तनाव बढ़े। मिथुन राशि वालों के लिए अगर कहा जाए ये राशि का परिवर्तन मिले जुले से परिणाम लेके आया है।
बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। देखिए, कर्क राशि वालों के लिए अगर कहा जाए, पंचम का स्वामी दसम का स्वामी होकर द्वादश में videsh यात्रा से संबंधित चीजों में तनाव, जो लोग विदेश में हैं वहां पर स्थायित्व के लिए, वहां ठहरने के लिए ये समय उससे संबंधित आवेदन या उस दिशा में बढ़ने के लिए अच्छा है। संतान का विशेष ध्यान रखिए, संतान को लेकर पीड़ा, और खासकर जो लोग संतान के ऊपर धन लगाने जा रहे हैं उनके काम से संबंधित चीजों में, उसके लिए सावधानी, अपनी आंख कान खोल के चलिएगा, अपनी नजरों के सामने ही चीजें सारी हों तो ज्यादा बेहतर है। मकान जमीन से संबंधित चीजों में सावधानी इस समय पे तनाव को दिखाता है, झगड़े झंझट वाद विवाद को दिखाता है। कोर्ट कचहरी से संबंधित चीजों में भी सावधानी बरतिएगा। ये समय अगर कहा जाए बेवजह का वाद विवाद, जिसका कोई सिर पैर नहीं था, मैंने ये काम नहीं किया, ये मुझे नहीं, उसके बाद भी जो है स्थितियां खराब। कार्यक्षेत्र में आपाधापी को दिखाता है, ऊंच नीच को दिखाता है, कार्यक्षेत्र से संबंधित चीजों में तनाव को दिखाता है। मंगल अगर कहा जाए भाई बहनों को दिखाता है, उनके सुखों में कमी करता है। यात्राओं से संबंधित चीजों में सावधानी रख के चलिएगा। कर्क राशि वालों के लिए अगर कहा जाए ये राशि का परिवर्तन बहुत अच्छे परिणाम नहीं दिखा रहा है। सिंह राशि, सिंह राशि वालों के लिए अगर कहा जाए भाग्येश है और सुखेश है, सुख का स्वामी भाग्य का स्वामी होके लाभ में बेहद अच्छा समय है। आकस्मिक धन लाभ को दिखाता है। रुका हुआ धन, फंसा हुआ धन इस समय आपके साहस, बुद्धि और विवेक से आपको इस समय पे मिलता हुआ दिख रहा है। कर्ज लेना और कर्ज देना दोनों ही कहीं ना कहीं बेहतर विकल्प हैं इस समय पे, लेकिन सावधानी पूर्वक, जल्दबाजी हड़बड़ाहट में नहीं। भाग्य पूर्ण रूप से साथ देगा। मकी, मकान जमीन से संबंधित चीजों में निर्णय लेने के लिए समय उत्तम कहलाएगा। करीबियों से फायदा मिलेगा। कोई करीबी आपको जो है कहीं ना कहीं कार्यक्षेत्र में बढ़ाने को दिखाता है। किसी व्यक्ति ने अगर आपसे कह रखा है कि आपके ऊपर धन लगाएगा या आपको जो है सपोर्ट करेगा, वो समय अच्छा है उन चीजों के लिए। सिंह राशि वालों के लिए अगर कहा जाए वैवाहिक जीवन में थोड़ा सा तनाव को ये इंगित करता है। जीवन साथी को लेकर मतभेद या तनाव, छोटी छोटी बातों में जो है तनाव उत्पन्न हो जाना, इन चीजों को भी इंगित करता है। इच्छाओं की पूर्ति को दिखाता है, जमीन मकान से संबंधित चीजों में बढ़ाने को दिखाता है। सिंह राशि वालों के लिए अगर कहा जाए ये राशि का परिवर्तन बेहद अच्छे परिणाम लेके आया है। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। देखिए, कन्या राशि वालों के लिए कहा जाए आपकी राशि से दसम भाव में गोचर होगा। वाहन गाड़ी आराम से चलाइएगा। कार्य क्षेत्र में बढ़ोतरी को इंगित करता है। कारण बड़ा स्पष्ट साफ है, अष्टम का स्वामी तृतीय का स्वामी होकर दसम भाव में है तो वाहन आराम से चलाइए। कार्य क्षेत्र में बढ़ोतरी को दिखाता है, लेकिन यहां पर एक बात और आएगी, नए कार्यों में पड़ना है तो सावधानी से ही जाइएगा। मकान जमीन से संबंधित चीजों के लिए समय अच्छा है। पैतृक संपत्ति से संबंधित चीजों में वाद विवाद अगर चल रहा है तो बढ़ेगा।
थोड़ा सा सावधान रह के चलिएगा। घर परिवार में दवाई दारू, दवाई, दवाइयों के ऊपर जो है धन का व्यय इत्यादि चीज़ों को इंगित करता है और कहीं ना कहीं ये कहा जाएगा घर परिवार का सपोर्ट इस समय पे कम मिलेगा। वैवाहिक जीवन का सपोर्ट अगर कहा जाए पूरा मिलेगा। कहीं पे भी कहीं फंसते हैं, कहीं रुकते हैं तो अपने जीवन साथी से राय ले लीजिएगा अगर आपका विवाह हो चुका है तो। कन्या राशि वालों के लिए अगर कहा जाए ये राशि का परिवर्तन अच्छे और सुगम परिणाम लेके आया है। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। वाहन आराम से चलाइए। मंगल की सप्तम दृष्टि अगर कहा जाए आपकी गाड़ी की तेजी पे पड़ रही है और तेज गाड़ी चलाना कहीं ना कहीं खतरा या नुकसान पहुंचा सकती है। मंगल अगर कहा जाए भाग्य में बैठे हैं और सप्तम के स्वामी हैं, मंगल अगर कहा जाए तो कहीं ना कहीं धन के स्वामी हो के भाग्य में, धन से संबंधित चीजों के लिए सामान्य है, जो आपके काम चल रहे हैं वो सामान्यतः चलते रहेंगे। इस समय पे यात्राएं ज्यादा होंगी। यात्राओं की प्लानिंग के लिए या यात्रा करने के लिए ये समय अगर कहा जाए दिखाता है। विद्यार्थियों के लिए उच्च शिक्षा के लिए समय अच्छा है, लेकिन अपने क्रोध पे नियंत्रण करके चलिएगा। जो लोग जमीन मकान से संबंधित चीजों में जाना चाह रहे हैं उनके लिए समय बेहतर है, उससे संबंधित चीजों में विकल्प खुलेंगे। जो लोग इन चीजों का व्यवसाय करते हैं उनके लिए भी समय बेहतर है। आकस्मिक धन लाभ को दिखाता है। पीछे आपका पैसा अगर फंसा था, अटका हुआ था, तो इस समय पे आप प्रयास करिए, पैसा आपका छूट जाएगा, इसको भी इंगित करता है। तुला राशि वालों के लिए अगर कहा जाए मंगल का राशि का परिवर्तन सामान्यतः अच्छे परिणाम लेके आया है। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। देखिए वृश्चिक राशि वालों के लिए अगर कहा जाए आपकी राशि से मंगल अष्टम में रहेंगे, छठे भाव के स्वामी और लगन के मालिक होंगे। ऐसे में कहा जाएगा मन में क्रोध और चिंता और तनाव को दिखाता है। नकारात्मक सोच आपके लिए नुकसानदायक है। पॉजिटिव सोचिएगा, नेगेटिव मत सोचिएगा। नकारात्मक चीजें आपके इस समय पे आपके ऊपर बढ़ेंगी। लोगों का सहयोग कम मिलेगा, लोगों से वाद विवाद होगा। इस समय पे आप देखेंगे मित्रों की संख्या कम हो रही है। धन का व्यय ज्यादा होगा, ससुराल पक्ष से मतभेद होगा। आपके जो काम है वो सामान्यतः अगर कहा जाए थोड़ा सा व्यवधान के साथ में चलते रहेंगे। घर परिवार का सपोर्ट कम मिलेगा, जैसा मैंने कहा घर परिवार का सपोर्ट कम मिलेगा और घर परिवार में आपसी तनाव इस समय पे बढ़ेगा। झगड़े झंझट वाद विवाद से अपने आप को बचा के चलिए। कर्ज लेन देन इत्यादि चीज़ों में सावधानी रखिए। कर्ज से संबंधित चीज़ों में तनाव बढ़ता हुआ दिख रहा है। कोई व्यक्ति आपके ऊपर हावी हो सकता है और खासकर अगर कहा जाए कर्ज से संबंधित चीज़ों में। वृश्चिक राशि वालों के लिए अगर कहा जाए ये राशि का परिवर्तन सावधानी से चलने वाला दिखाता है।
बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। देखिए, धनु राशि वालों के लिए अगर कहा जाए, व्यय का स्वामी है, पंचम का स्वामी हो के सप्तम में, महिलाओं को अपनी हार्मोन से संबंधित चीजों में बहुत सावधानी, गर्भवती स्त्रियों को अपने गर्भ का ध्यान रखना है, वैवाहिक जीवन में अपनी जिम्मेदारियों को लेके चलना है, सभी से मैं कहना चाहूंगा। विवाह से संबंधित चीजों में उतार चढ़ाव को ये इंगित करता है। शिक्षा से संबंधित चीजों में बाधाएं, लेकिन व्यवस्थाएं चलती रहेंगी। प्रेमी जुगलों को वाद विवाद हो सकता है, तनाव हो सकता है, प्रेम को विवाह में बदलने के लिए। एक बात, घर परिवार से सपोर्ट पूर्ण रूप से मिलेगा। कहीं भी फंसते हैं, कहीं रुकते हैं या कोई जरूरी काम करना चाह रहे हैं तो राय जरूर लीजिएगा, उसके बाद आगे बढ़िएगा। धन से संबंधित कार्य क्षेत्र में सामान्य ठीक है, जो आपके काम चल रहे हैं वो सामान्यतः चलते रहेंगे। मान सम्मान प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी को दिखाता है। प्रेमी जुगल तनाव, मैं कहूंगा फिर से तनाव इत्यादि चीजें, कोई भी ऐसे कार्य मत करिएगा जिसके कारण मान सम्मान प्रतिष्ठा में कमी आए। भाई बहनों को लेकर तनाव को भी इंगित करता है। धन राशि वालों के लिए अगर कहा जाए, ये राशि का परिवर्तन मिले जुले से परिणाम लेके आया है। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। देखिए, मकर राशि वालों के लिए अगर कहा जाए, लाभ और चतुर्थ का स्वामी हो के मंगल छठे भाव में विराजित है। ऐसे में कहा जाएगा लाभ को बढ़ाएगा, इच्छाओं की पूर्ति कराएगा। कर्ज लेन देन से संबंधित चीजों के लिए समय सामान्य है। कर्ज उतारना चाह रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपको ये समय अगर कहा जाए सपोर्ट करेगा। धन की आवक बढ़ेगी। विदेश यात्रा या घर से दूर जाके काम करना चाह रहे हैं उसके लिए समय अच्छा है। अपने बुद्धि, अपने विवेक, अपने साहस से अपनी चीजों को आप बनाएंगे। धन का व्यय ज्यादा होगा। कुटुंब में अगर कहा जाए, पति पत्नी में अगर कहा जाए तो तनाव इस समय पे होगा, चाहे वो स्वास्थ्य से संबंधित चीज हो, चाहे अन्य कोई बात हो। घर परिवार की अपेक्षाएं इस समय पे आप पूरी करेंगी। घर परिवार की जिम्मेदारी पूर्ण रूप से वहन करेंगे। मकर राशि वालों के लिए अगर कहा जाए, ये राशि का परिवर्तन अच्छे और सुगम परिणाम लेके आया है। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। देखिए, कुंभ राशि वालों के लिए अगर कहा जाए, कर्म के स्वामी हैं और तृतीय हैं, उसके बाद पंचम में आके बैठे हैं। ऐसे में कहा जाएगा अपने कर्म से, अपने साहस से अपनी चीजों को व्यक्ति बढ़ाएगा। रुका हुआ धन, फंसा हुआ धन प्रयास करेगा तो कहीं ना कहीं उसको मिल जाएगा। मित्रों का सहयोग मिलेगा। मित्रता में अगर कहा जाए नुकसान कम होगा, नुकसान होगा ये तय है, क्योंकि गुरु अगर कहा जाए तो मित्रता है और मंगल की दृष्टि पड़ रही है, और गुरु अगर कहा जाए धन में है। ऐसे में कहा जाएगा धन का व्यय भी मित्रों में होगा और कहीं ना कहीं कुछ ऐसे भी मित्र मिलेंगे जिसके कारण फायदा भी होगा।
वो फायदा केवल धन से मत जोड़िए। वो फायदा अगर कहा जाए शिक्षक विद्यार्थी हैं तो मित्रता में उनकी शिक्षा में बढ़ोतरी होगी, कार्यों में है तो कहीं ना कहीं आपको रास्ता दिखाने या आपकी हेल्प करने वाला होगा, ठीक है। किसी भी प्रकार से मैं कहूँगा, किसी भी प्रकार से मैं कहूँगा, भाई बहनों को लेकर संशय और भाई बहनों के प्रति मन चिंतित होगा इस समय पे। जमीन से संबंधित, मकान से संबंधित निर्णय लेने के लिए समय सामान्य है। धन के दृष्टिकोण से अगर कहा जाए तो ठीक ठाक सा समय है। कुंभ राशि वालों के लिए मिला जुला सा समय लेके आया है ये मंगल का राशि का परिवर्तन। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। देखिए, मीन राशि वालों के लिए अगर कहा जाए, पंचम के स्वामी और धनेश हैं, धन के स्वामी और पंचम के स्वामी होके आपके चतुर्थ भाव में बैठे हैं। ऐसे में कहा जाएगा घर परिवार के ऊपर धन का व्यय ज्यादा होगा, बहुत स्पष्ट साफ है। चतुर्थ भाव जल तत्व का भाव है और अग्नि तत्व का ग्रह मंगल है। कहीं ना कहीं घर परिवार को लेकर तनाव और घर परिवार के ऊपर धन का व्यय, चाहे वो स्वास्थ्य से संबंधित बात हो चाहे अन्य कोई बात हो। जमीन से संबंधित, मकान से संबंधित निर्णय लेने में सावधानी बरतिए। वही मंगल की सप्तम दृष्टि अगर कहा जाए आपके काम को बढ़ाएगी, भाग्य को बढ़ोतरी करेगी। कहीं ना कहीं यह भी कहा जाएगा अपनी ऊर्जा, अपने साहस से अपनी चीजों को बना ले जाएगा। मंगल की एक राशि अगर कहा जाए वाणी पे है, द्वितीय भाव वाणी का भाव, वाणी संभाल के बोलिएगा, क्रोध पे नियंत्रण करके चलिएगा। हालांकि मीन राशि वाले अगर कहा जाए सौम्य स्वभाव के होते हैं, स्थिर बुद्धि के होते हैं। ऐसे लोग अगर कहा जाए किसी पे क्रोध करते हैं, किसी पे गुस्सा आते हैं, बाद में रियलाइज करते हैं कि मुझे ये नहीं करना चाहिए था, मुझे गुस्सा नहीं करना चाहिए था, माता पे, पिता पे, भाई पे, बहन पे, किसी पे भी। धन के लिए विकल्प खुलेंगे, धन से संबंधित चीज़ों के लिए ठीक है, चलता रहेगा, व्यवस्थाएं आपकी चलती रहेंगी, उसमें कोई दो राय नहीं है। जो लोग जमीन मकान से संबंधित कार्य करते हैं, प्रॉपर्टी से संबंधित काम करते हैं, कारखाने और लोहे से संबंधित काम करते हैं, थोड़ा सा सावधान होकर चलिएगा। कोई नई शुरुआत करना चाह रहे हैं या कोई ज़मीन प्रॉपर्टी लेना चाह रहे हैं, जो प्रॉपर्टी पीछे से है उसको बेचना चाह रहे हैं, या कोयले से संबंधित या ज़मीन से के अंदर के प्रोडक्ट से संबंधित, ठेकेदारी से संबंधित, उन सभी लोगों के लिए समय अच्छा कहलाएगा। पीछे से कर रहे हैं तो ठीक है, नया करना चाह रहे हैं तो सावधान होकर चलिएगा। मीन राशि वालों के लिए अगर कहा जाए, ये राशि का परिवर्तन मिले जुले से परिणाम लेके आया है। इस तरीके से मेष से लेके मीन तक सभी राशियों के बारे में मैंने बताया मंगल के राशि के परिवर्तन के अंतर्गत। अगले वीडियो में फिर आप सभी से मुलाकात होगी। ईश्वर आप सभी को स्वस्थ रखे, सुरक्षित रखे। अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।